योगी सरकार का जो ट्यूबवेल बिजली बिल माफ का, का जो फैसला है ये कैसा है?
बहुत बढ़िया। हाँ किसान के लिए बढ़िया है ये। हाँ इससे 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 bjp को बहुत फ़ायदा मिलेगा।
कितना कितनी मिलेगा?
हाँ।
बहुत राहत मिलेगी, बहुत लाभ है किसान है यहाँ से। देखो महीना में एक हज़ार या पंद्रह सौ जो भी, भी लाभ है अगर वो माफ़ है तो किसान है पूरी साल में ज़्यादा ना है तो अठारह बीस हज़ार रुपये की तो राहत है ही है।
तो तो बढ़िया बात कर दी है बहुत अच्छी बात है और फिर तो वोट योगी ही मिलेंगे।
इनने अब तो लागू कर दियो, इन पे सत्तर साल से लागू ना भयो कच्छू। बताओ कछु करे हो तो प्यासे हम मरे, बिजली आवे वहाँ में रात में अब अब सवेरे को आवे और साँझ को चली जाए, दिन में मौज लें, रात को थर्राटे तो सोवे किसान। हाँ तो ना दिन में आ रही तो कि योगी सरकार और modi की तो बात है और कौन की है। हाँ इलाज कर दियो जी, ऐसी चूड़ी ऐठी है कि बस पूछो ही मत, कोई कच्छू ना कह रहो।
इलाज कर दिया योगी ने,
और सारे ऊपर से कहेगा वोट ना देंगे, देंगे भीतर से सब वोट योगी modi आई, सब वोट वहीं जाएंगे और कौन है दे दें, कोई पप्पू है, कोई लल्लू है, कोई चल्लू है, इन्हें वोट मिले।
यात्रा कर रहे, इतनी मेहनत कर रहे, छह हजार किलोमीटर चले।
यदि ऐसा तो दुनिया ने कितनी यात्रा करे है, बातें का काम चले, मैं चौरासी को से है आयो, पर बात कोई भलो है रो भैया। दिन में, दिन में भैंसन ने लाद ले जाए भैया जी, दिन में भैंसन ने जो खां साहब लोग है गिर ले जाए। अब न्यू ना पतो पड़ेगा, अब खां साहब गली फली में तो डोले पर एब कहूँ ना है रो, कहूँ एब ना है रो बिल्कुल। और इतने अमन चैन आ रहे हैं, मैं तो ये कहूँ बाबा ऐसे ही राखे भाई दया दृष्टि, तो वैसे न कि लोगों को उद्धार है जाए वो। बाबा ना देखो, अरे योगी जैसा बाबा कहाँ देखे हो मैंने, योगी बाबा की तो अलग ही चरा रहे हैं, कुछ पूछो ही मत। और वोटो योगी भाई मिले और मिले ही कहाँ है ये दो तो ऐसे मान लो ऐसे लक्कड़ गढ़ गए पूरे, इनको ना हटा भाई आगे तो मर जाएंगे जब कुछ कोई आवे वो।
इस बार जाट फिर modi के साथ है।
तो सब जाट modi के संग हैं।
बिना जाट पहले modi जी आप ही है गए जब जाट ने वोट ना दी, बिना बिना वोट के है गए modi जी। भाई जाटों की वोट थी उसमें।
नमस्कार, मैं हूं केशव मलान। लोकसभा चुनाव के ऐन मौके पर योगी सरकार ने किसानों को बड़ा तोहफा दिया है, bijli bill ट्यूबवेल के माफ करके। ऐसे में ये मौका किसान कितना भुना पाएंगे या सरकार कितना भुना पाएगी या फिर इससे किसानों पर कितना असर पड़ेगा, देखना बाकी होगा। लेकिन आज इसी मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हम अलीगढ़ जिले में मौजूद हैं। यह गांव है टप्पल थाना क्षेत्र का सालपुर गांव है, कुछ अ, सालपुर नागर गांव है और कुछ किसान मेरे साथ हैं जो कि अपनी ट्यूबवेल संचालित करते हैं। बातचीत की शुरुआत करते हैं। जी राम राम साहब, क्या नाम हुआ?
राम राम साहब। राणा प्रताप जी।
अ, योगी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है, जो किसान हैं जो ट्यूबवेल अ, जो बिल अ, का उसको माफ़ किया है, कितनी राहत मिलेगी?
बहुत राहत मिलेगी, बहुत लाभ है किसान है यहाँ से। देखो महीना में एक हज़ार या पंद्रह सौ जो भी, भी लाभ है अगर वो माफ़ है तो किसान है पूरी साल में ज़्यादा ना है तो अठारह बीस हज़ार रुपये की तो राहत है ही है।
उतनी तो है ही है वह। तो किसान है बहुत राहत मिलेगी या तो ज़रूर राहत मिलेगी।
भाई एक तरफ किसान सम्मान निधि, तो इसके सामने तो छोटी राशि है वो, लेकिन उससे कहीं ना कहीं ये लाभ योगी सरकार ने बढ़ा दिया है,
बिल्कुल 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 लाभ मिलेगा और खूब लाभ मिलेगा और या को जो मुनाफा या जो कुछ है वो उन्हें मिलेगा योगी सरकार।
मिलेगा, क्योंकि चुनाव नज़दीक है, लोकसभा का चुनाव नज़दीक है और प्रधानमंत्री जगह जगह रैली कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम किसानों के हितैषी हैं।
बिल्कुल मिलेगा। हाँ हाँ बिल्कुल मिलेगा सर। बिल्कुल बिल्कुल हितैषी है सर खूब।
आपको क्या लगता है?
अब ये है कि किसान एमएसपी पे जो सोच रहे हैं अगर वहाँ पे कुछ है जाए तो और बड़ा लाभ मिलेगा। भाई और बड़ा लाभ मिलेगा। पर अब ये है कि बिजली को बिल भी भला जो कुछ है वो तो ठीक है। किसान निधि आ रही है ये तो लाभ है। लाभ तो लाभ ही है।
सही है, लेकिन जो किसान आंदोलन कर रहे हैं, दिल्ली की सीमा पर बैठे हुए हैं, आपको क्या लगता है इस फैसले से, योगी सरकार के इस फैसले से वहां पर कोई असर पड़ेगा क्या?
हाँ बहुत। ना ना यार आंदोलन तो कमज़ोर ना है रो पर लेकिन यह है कि जो लोग समझदार हैं वो सब लोग वहाँ ना जा पाए रहे और जो जिन्हें लाभ है रो वो तो लाभ को मुनाफा देंगे बिल्कुल देंगे।
क्या आंदोलन कमजोर होगा? ठीक है, क्या नाम हुआ आपका?
सुरेंद्र सिंह।
आपको क्या लग रहा है कि आप ट्यूबवेल चलाते हैं तो महीने में कितने का एवरेज हर महीने का बिल आता है आपका?
हाँ ट्यूबवेल चला एक हज़ार रुपया।
एक हज़ार रुपये का। तो अभी इससे कितना लगभग जो bijli bill माफ़ किया है ट्यूबवेल का योगी सरकार ने, उससे कितना फ़ायदा होने वाला है?
और साल में बारह हज़ार तो बचेंगे ही।
जी हाँ,
हाँ। भी फ़ायदा है और का है रो।
क्योंकि घोषणा लंबे समय पहले भी की थी सरकार, जब चुनाव थे तब भी योगी सरकार ने हाँ पहले की थी, लेकिन लागू उसको अब किया गया है।
करे हाँ अभी लागू हुई हो तो।
हम्म, बिल्कुल।
हाँ तेईस ते। एक अप्रैल तेईस ते लागू करे पर अब पता नहीं पड़ रहा कि मैसेज अब आ रहे हैं फ़ोन पर हाँ हाँ बिलन के लिए मैसेज आ रहे हैं अभी।
हम्म, अभी आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन इसका आपको क्या लगता है कि चुनाव जो 2024 के लोकसभा चुनाव हैं, क्या उसमें भी असर पड़ेगा इसका, इस फैसले का?
और का पड़ेगा ही तो वोट तो बढ़े ही हैं कोई लाभ मिले पब्लिक है तो।
देखिए यो, योगी हो या modi सरकार हो, वो कह रही है कि हम किसान हितैषी हैं, लेकिन अगर आपसे बात करें तो आपको क्या लगता है कि सरकार कितने हित में फैसले ले रही है या कितनी हितैषी है?
अब तो ऐसी।
बहुत बहुत ऐसी है न्यू को न्यू को चालीस किलो कट्टा यूरिया को कर दिया बहुत ऐसी है किसान है में तो ये।
जी, क्या नाम है आपका?
बहुत ऐसी है ना। चालीस किलो कट्टा कर दिया कीमत वही है। किसान ऐसी सरकार है ये तो बहुत ज़्यादा।
देखिए ये जो फैसला है योगी सरकार का, जो ट्यूबवेल bijli bill माफ का, का जो फैसला है, ये कैसा है?
बहुत बढ़िया।
हाँ,
हाँ किसान के लिए फल बढ़िया है ये। हाँ इससे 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 bjp को बहुत फ़ायदा मिलेगा।
कितना कितनी राहत मिलेगा किसानों को, कितनी राहत मिलेगी?
हाँ बहुत राहत मिलेगी। हाँ।
लेकिन चुनाव नज़दीक है।
हाँ तो यह से फ़ायदा मिलेगा। जब ही उसकी वजह से तो ये माफ़ किया है ना तेईस हाँ उससे फ़ायदा मिलेगा।
माफ़ किया है। देखिए घोषणा तो पहले ही कर दी थी ना।
हाँ पहले नहीं किया है तेईस में किया है इसी वजह से कि इससे मतलब किसान को फ़ायदा मिलेगा और किसान राज़ी हो जाएगा वोट देगा।
क्या जो क्या जो दिल्ली में आंदोलन चल रहा है वो कमज़ोर होगा इससे?
नहीं कुछ नहीं इससे कोई असर नहीं पड़ेगा आंदोलन। और नहीं बताओ किसान कहाँ वोट देगा? bjp कोई वोट देगा क्या करेगा? किसान के लिए और कोई वो नहीं है।
ये ये जो बेल्ट है पहले से रालोद की बेल्ट रही है और अब तो jayant chaudhary भी modi के साथ आ गए हैं।
हाँ इससे बहुत असर पड़ेगा किसानों की वोट सब उसी के लिए bjp के लिए ही जाएँगी सब।
उसी के लिए है।
हाँ।
ठीक है पिछले दस साल में modi के दस साल के कार्यकाल को आप कैसे देखते
हम तो बड़े बढ़िया देख रहे हैं भैया, न तो कोई भैंस खोली, न कोई बकरिया खोली आज तक, और न कोई लड़ाई दंगो भो, न कोई कर्फ्यू लग्यो। बड़ी मौज आ रही है वैसे तो भैया, मौज ले रहे हैं खूब बढ़िया। और योगी सरकार के ऊपर ही और बताओ कहाँ करें, और नहीं नौ बार हमारे तो कोई भैंस ने खोल ले जाए। हाँ हाँ सही बता मैं तो बात, पर अब मौज आ रही, चैन में अमन चैन चल लो खूब, बहुत शांति है।
शांति है।
हाँ इलाज कर दियो जी, ऐसी चूड़ी ऐठी है कि बस पूछो ही मत, कोई कच्छू ना कह रो।
इलाज कर दिया योगी ने।
और सारे ऊपर ते कहेंगे वोट ना देंगे, देंगे भीतर ते सब वोट yogi modi आई, सब वोट वहीं जाएँगे। और कौन है दे दें, कोई पप्पू है, कोई लल्लू है, कोई चल्लू है, इन्हें वोट मिले भाई, बाबा ये मिलेगी वोट।
राहुल गांधी भी तो है ना ये।
अरे भगवान को कोई पता ही ठिकाना ना है बीरा ना, कौन दे देगो है वोट हैं। बाबा को पाम कहूँ, अब जने वहाँ कहाँ गए हो, और वहाँ ऊट पटांग बखेरो जने कहाँ कहाँ।
यात्रा कर रहे इतनी मेहनत कर रहे हैं छह हज़ार किलोमीटर चले।
यदि ऐसा तो दुनिया ने कितनी यात्रा करे है, बात का काम चले, मैं चौरासी को से है आयो, पर बात कोई भलो है रो भैया। कर जो किसान के काम है, जो जनता के काम है, अब जनता इतनी वही कि हर जगह दंगे फंसा दे बहुत ज़्यादा, कोई दंगो ना है रो।
जी।
दिन में दिन में भैंसन ने लाद ले जाए भैया जी, दिन में भैंसन ने जो खां साहब लोग है ये ले जाए।
जी।
अब न्यू ना पतो पड़ेगा, अब खां साहब गली फली में तो डोले पर ऐब कहूँ ना है रो, कहूँ ऐब ना है रो बिल्कुल। और इतने अमन चैन आ रहे हैं, मैं तो ये कहूँ बाबा ऐसे ही राख है भाई दया दृष्टि, तो वैसे न कि लोगों को उद्धार है जाए वो। और दे सकूँ तो जो जो है रो है ही रो, कछु यहाँ में बढ़िया बता में, कछु बुरे बता में।
देखिए बाबा साधु संत तो आपने बहुत देखे लेकिन योगी
हाँ, अरे ऐसा बाबा ना देखो, अरे योगी जैसा बाबा कहाँ देखे हो मैंने।
हाँ
योगी बाबा की तो अलग ही चरा रहे हैं, कुछ पूछो ही मत।
हाँ।
और वोटो योगी पे मिले और मिले ही कहाँ है।
तो modi तीसरी बार आ रहे हैं।
अरे बिल्कुल आ रहे हैं, कौन रोक रहा है?
कोई ना रोक रो, अमन चैन होंगे देख लियो तुम, अमन चैन। ये दो तो ऐसे मान लो ऐसे लक्कड़ गढ़ गए पूरे, इनको ना हटा भाई, आगे तो मर जाएंगे जब भाई कुछ कोई आवे वो
दादा राम राम, उनको भी बुलाओ जरा। दादा राम राम।
राम राम जी, राम राम।
ठीक हैं आप?
हाँ बढ़िया है।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम विजेंद्र सिंह है।
योगी सरकार ने किसानों के जो ट्यूबवेल के बिल हैं वो माफ कर दिए हैं।
कर दिए तो कि तो बढ़िया बात कर दी है, बहुत अच्छी बात है।
हाँ हाँ
और फिर तो वोट योगी ही मिलेंगे और modi मिलेंगे, हाँ बिल्कुल उन्हें देंगे।
हाँ, उन्हीं को देंगे। लेकिन राहुल गांधी तो कह रहे हैं कि अगर हमारी सरकार आई तो एमएसपी की गारंटी दे रहे हैं वो।
राहुल पे कहाँ है कछुनावा पे कहाँ है वोट आके?
हाँ
राहुल पे वोट है कहाँ?
है नहीं
ना कोई वोट ना है। अब आगे काऊ के वोट ना है।
ऐसा क्या हो गया कि सब सुपड़ा साफ हो गया?
हाँ सभी नहीं गए दो ना के बस।
हाँ
अब काऊ के ना है।
करम ही ऐसे है ना इनके करम ही ऐसे हैं। कांग्रेस ने कहने पे है क्या तो कुछ नहीं है इनके पास, कुछ नहीं।
राजशाही परिवार रहा है, साठ साल तक राज किया है और अभी भी मेहनत कर रहे हैं, दावेदारी ठोक रहे हैं।
देश से लूट के खाए गए ये। हाँ, देश से लूट के खाए गए।
हाँ
हाँ, सिवा bjp के और कोई वो ना है। यूपी में राज bjp का रहेगा।
दादा आप भी, दादा आप इधर आइए जरा, आप भी ट्यूबवेल चलाते हैं, आप इधर आइए। हैं? अच्छा आप ट्यूबवेल नहीं, आप किसान तो है ना? हाँ इधर आइए जरा, आप इधर आइए। हाँ नहीं बैठिए, आप बैठे, आप बैठे रहिए, आप बैठे रहिए। लेकिन लेकिन सवाल इस बात का है कि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये जो फैसला लिया है योगी सरकार ने चुनाव नजदीक है इसलिए लिया है, ऐसा लग रहा है आपको?
ना। ऐसी तो कोई बात नहीं, तो पहले तेईस में ही कर रहे हैं पर वो लागू ना भयो। और अब अब यूं तो सुनो, भगवान राम को मंदिर को इन्हीं को दादा लाई थोड़ी bjp को, वह तो और बना सके।
क्यों नहीं बनाया?
तो गो अब यूं सोचने लगे कि चुनाव आए रहो जब राम ललाए लाए तो कि तो एक बाकी बात है, व्यर्थ की बात है भाई। जो चीज जब बननी है, अब मान लो इनने अब तो लागू कर दियो, इन पे सत्तर साल से लागू ना भयो कच्छू, बताओ कछु करे हो तो प्यासे हम मरे, बिजली आवे वहां में रात में आवे, अब सवेरे को आवे और सांझ को चली जाए, दिन में मौज लें, रात को थर्राटे तो सोवे किसान आए तो रही ना दिन में आ रही। तो कि योगी सरकार और modi की तो बात है और कौन की है। और पहले आ रही है नौ बजे भाग रहे हैं और, और जाए पर मेड़ न पे और फिर चली गई चार बजे, सांप खा जाए सारो पटा टूट जाए तो हम दो सौ तो मर जाए वहां में। भैया बड़ो अमन चैन आए रहो और वोट न के तो जय जयकारे है जाएंगे, चिंता ही मत करें bjp के।
डब्बा फोले हैं।
अरे तू चिंता ही मत करे बीरा, कोई सवाल ही ना है यहाँ।
देखिए लोग फिर कहते हैं चुनाव जीतने के बाद में विपक्षी पार्टी आरोप लगाती है ईवीएम हैक हो गई।
वो ईवीएम है कछु ना है, हो हम डर ही ना है कोई तो निशान ना लगावे तो वो ईवीएम क्या करेगा, झूठ बोले भाई। तुम जो वैसे डरवा लो वोटर ने, वोट जो ईमानदारी को है वो तो वोट अंगूठा जब लगाओ जब ही दबेगो, तो ऐसे ही सब वोट दे रहे हैं, खुल के दे रहे हैं, हाथ ठाड़े करवा लो गाँव गाँव।
पता चल जाएगी।
भाई जब पता चल जाएगी आज हुई। हाँ bjp और कांग्रेस में तो।
जिसको शंका है, जिसको शक है, वो गांव में आ जाए।
हाँ ना जी, जनता ने को सकना है। देखो जुना हाँ विपक्षी नेता ने सक बेसक है, उन पर होनो जानो कछु ना है।
जिस नेता को, विपक्षी नेता को शक हो,
देखो जब कोई आदमी बड़ो आदमी है जाए, अब जो तो modi जी उगाई दें, yogi जी उगाई दें कि सारे बेईमानी तक उठाए लगवाए लें, तो कि जैसे सूर्य चंद्रमा आए ना पे धूल बूके करो, वहाँ कोई पहुँचे थोड़ा ही है भाई, ना कि वहाँ पहुँचेगी थोड़ा ही। अब कि अपने आप है तो संभालना है रे, और दूसरे पर आरोप दे रहे, बेकार दे रहे। हमें तो जो बता दो इनने करो कहा हो कछु। अब की जो कुछ पेंशन आ रही है ज्यादा ना सबसे बढ़िया नाज तो मिल लो खाए को, ये तो प्रत्यक्ष दिख रहो है, सबे मिल लो भाई, गरीब वो मिल लो, अमीर वो मिल लो, सबे मिल लो है, या देख लो।
बैठे बैठे मिल रहा है।
अब जो कहने लगे जी नाज बांटो वोट न के मारे, तुम पहनाओ सास को नाज के बताओ भाई, तुम सरकार है, तुम नाज बांट सके कछु कर सके, तुमने चुना कछु करो। हम तो वह modi की बहुत वो माने कि बेचारे ने इतना कर दियो का बेचारे बड़े बूढ़े गरीब अपने दिन तो कट रहे हैं बढ़िया, और हम चैन की काट रहे हैं भाई।
हम्म।
हम
निधि तो बंद कर दी जब निधि तो बंद कर दी चंद्रपाल।
आ? जी क्या नाम है आपका? चंद्रपाल जी, किसान हैं।
हम्म।
बिजली का बिल माफ कर दिया है योगी सरकार ने, फायदा मिलेगा?
हाँ फायदा सबरे मिल लो सबरे मिल रहा।
हैं? आप खुश हैं इस फैसले से?
अरे खूब भारी खूब भारी खुश हैं।
हैं? भारी।
हम्म।
तो किसानों के लिए काम कर रही है योगी modi सरकार?
खूब कर रही है खूब।
हम्म? और जो आंदोलन कर रहे हैं किसान,
गो अपनी जगह पर कर रहे हैं बेचारे।
अच्छा <laughs> आप नहीं जाएंगे उधर?
हाँ हम ना जाएंगे न।
क्यों आप नहीं जाएंगे दिल्ली?
दिल्ली का जाए भगो जाए हतना मार परन लगी भैया, कौन करेगा, मैं कुछ लेके मर जाऊंगा वहाँ में। उन्हें जाए तो खूब जाए को तो मन करे वहाँ पर, वहाँ जो ना जाए जाए रहो कि जब जो नेता हैं, अगर वो किसा, किसान और ये सरकार अगर ये बैठ के समझौता कर लें तो वहाँ लड़ाई की तो कोई जरूरत ही ना है, ना भगदड़ की मतलब।
देखो आंसू गैस के गोला, रबड़ गोली चल रही है, पत्थरबाजी हो रही है।
वो चला रहे हैं कुछ, सुनो कछु किसान में सब तरह के आदमी जाए यहाँ में, और वो तो प्रशासन है ही है भाई। तो वहाँ में एक बात चीज है कि अगर आप बैठ के मंत्री लोगों से अगर ऐसा कर लें कि भाई बोल बतरा के कुछ सुविधा मिल जाए किसान है तो और ज़्यादा लाभ होगा सरकार है, बताओ भाई लाभ होगा। मैं कह रहा हूँ कि तो चौबीस है उनतीस में भगवान करे ऐसा ही है जाए तो क्या परेशानी है, है कुछ सुन ले किसान ने की बड़ी मेहरबानी होगी। तो किसान दुखी तो है, किसान दुखी तो है, दुखी यूँ है कि एक तो किसान कर्जा में बहुत डूबो भयो विशेष।
मेहरबानी,
अब कर्जा में को कछु कर्जा की कह रहे हैं, कछु जो कह रहे हैं एमएसपी, अगर एमएसपी आ जाए तो कछु रेट में सुधार है जाए। अब जो मानो कि सात सौ में तो है राज और पाँच सौ में बेलदार, इनके हर छः महीना पे पचास रुपया सौ रुपया बढ़ जाए, और किसान को एक कुंटल पे बाईस रुपया के इक्कीस रुपया के ऐसे बढ़े है जी।
विचार करना चाहिए।
विचार करना चाहिए। तो गलत ना कर रहे आंदोलन पर गया कि फिर वो आंदोलन जितना चल लो चलो, लेकिन लाभ फिर bjp ही हो।
कुल मिला के गए। हाँ भाई, हाँ वहीं आगे थे।
मतलब सुई वही आके टिक रही है।
अब नहीं होता
अच्छा, modi को हराने वाला ये जो गठबंधन बनाया अखिलेश यादव का, राहुल गांधी का और ममता बनर्जी का जो गठबंधन बना है, हरा पाएगा modi को?
अजी हरा का गठबंधन ना चलते दिखे पहले तो तुम भाई कह रहे हो कैसे हार जाएंगे भाई, कैसे हार जाएंगे? नेको ना हार सके, गठबंधन में दम ना है नेको। अब राहुल गांधी जैसे कम कम भगयो डोल लो है और कर रो, पहले तो राम की वो करे हो द्वेष माने हो, अब भगवान के जोर वहाँ गए हो महा महाकाल पे जाके मैं न पे डिब्बा ले आऊंगा।
महाकाल पहुंच गए।
अब वहाँ कहाँ से जाओ, जनता देगी डिब्बा तो भाई जनता में तो कुछ ही ना है जनता।
तो, रा, तो राहुल गांधी को क्या करना पड़ेगा modi को हराने के लिए?
मैं या जन्म में तो ना हार रहा हूँ, या जन्म में तो modi जी हारे ना है, और भैया अगले जन्म को तो मैं रहूँ ना राहुल रे।
राहुल रे, यही बात है।
हाँ ऐसे ही है, ऐसे ही है। राहुल तो कभी जीता नहीं ना है जिंदगी में कभी भी।
तो आप इतने नाराज क्यों राहुल गांधी से?
अरे वहां में कोई आदमी ना है, बोले पे कोई सहून ना है वहां में, बोले पे कोई सहून ना है वहां में। हाँ ये गांधी परिवार तो हमेशा माल खाए हो, धन खाए हो, और अब यार वोट कौन देगा ना, सुनने पे कोई है ही ना, कुछ नहीं इनके पास।
अब तो jayant chaudhary भी आ गए हैं साथ में।
jayant chaudhary पर कछु ना है रो।
हाँ, अब आ गए साथ में modi के।
हाँ तो ब-, ब-, बढ़िया रहेगो, आप बढ़िया पकड़ ली है वो हमने, बहुत बढ़िया रहेगो।
हाँ,
कछु जाट नहीं चल जाएगी वो हमें।
तो इस बार जाट फिर modi के साथ है।
तो सब जाट modi के संग हैं।
बिना जाट पहले modi जी आप ही है गए जब जाट ने वोट ना दी, बिना, बिना वोट के है गए modi जी। भाई जाटों की वोट थी उसमें, जाटों के ही प्रभाव से वोट से हुए जीते हैं, कोई वैसे तो जीते नहीं है। हाँ जाटों ने वोट दी, ऐसे तो आंदोलन समय साल चलते ही रहेंगे।
लेकिन आंदोलन, आंदोलन बहुत होते रहते हैं जाटों के।
हाँ
ऐसे आंदोलन तो कछु ना हो।
हाँ
मुसलमान लोग तो वोट देना है bjp है। मुसलमान जितने मुसलमान हैं वो तो bjp के जो खिलाफ होंगे वह वोट देंगे। मुसलमान लोग तो देना है bjp है। तो किसान, ब्राह्मण समाज और जो और जो समाज है जो वैसे सब छोटे बड़े, वो सब लोग modi जी तो दें। मुसलमान तो ज़्यादा ज़्यादा कोई एक परसेंट दे दे कोई, भाई जरूरी है।
तो modi जरूरी है दादा, जरूरी है modi?
जरूरी है।
हाँ जरूरी है।
जरूरी है।
हाँ
modi बहुत जरूरी है हमनो, वो आवे वो या को रुकभैया कोई ना है। modi तो बहुत बढ़िया चीज है। किसान ने क्यों माफी का पर रहो और वो आम जनता के वैसी क्यों माफी का पर रहो है, सबको भलो कर रहो है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए।